शाहरुख़ खान, जिनकी फ़िल्म पठान, जिसका था सबको बेसब्री से इंतज़ार, वो घड़ी आ चुकी है। फ़िल्म पठान जो कि बहुत जल्दी रिलीज़ होने वाली है, लेकिन इस फ़िल्म पर एक बड़ा बवाल मच चुका है। बॉयकॉट पठान ट्रेंड कर रहा है सोशल मीडिया पर। किस चीज़ के लिए? एक चीज़ के लिए बेशरम रंग, जो कि गाना रिलीज़ हुआ है, जिसको, जिस गाने को रिलीज़ करते टाइम काफ़ी ज़्यादा इस गाने को भी लेकर काफ़ी ज़्यादा हाइप था। और जब ये गाना रिलीज़ हुआ तो रिलीज़ होने के बाद इस गाने को लोगों ने देखा और इसमें दीपिका पादुकोण के कॉस्ट्यूम्स पर एक जो बड़ा बवाल है वो मच गया। अब आपको बताते हैं कि कई जगह पर विरोध हो रहा है शाहरुख़ खान का, दीपिका पादुकोण का। इस गाने में जिस तरीके से उन्होंने जो ऑरेंज बिकनी पहन ली है, अब इस पर एक बड़ा सवाल खड़ा हो चुका है कि आखिरकार दीपिका पादुकोण ने ऑरेंज कलर की बिकनी क्यों पहन ली? साथ ही साथ इस गाने पर ये बड़े आरोप लग रहे हैं कि गंदे माइंडसेट के साथ, एक डर्टी माइंडसेट के साथ, एक गंदी मानसिकता के साथ इस गाने को बनाया गया है, इस गाने को दिखाया जा रहा है। अब इस पर आपको बताते हैं लोगों के reaction, certain section of people जिन्होंने कई तरह के रिएक्शन दिए, जहाँ पर कई लोगों ने इस फ़िल्म को, इस फ़िल्म का जो गाना है इसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया और कई लोग हैं जिन्होंने कहा कि इस फ़िल्म में जिस तरीके से बॉलीवुड जो कि अधनंगेपन पर उतर आया है, ये सब लोगों का कहना है। साथ ही साथ हम आपको बताते हैं शाहरुख़ खान दीपिका पादुकोण के पुतले भी चलाए जा रहे हैं। किस वजह से? कि आखिरकार बेशरम रंग जो गाना है इसमें जो दिखाया गया है, जिस तरीके से इसको फिल्माया गया है, जिस तरीके से कॉस्ट्यूम्स पहनाए गए हैं, वो कितना गलत है, कितना डर्टी माइंडसेट के साथ इस फ़िल्म को, इस फ़िल्म के गाने को बेसिकली बनाया गया है। इस पर लोगों का जो रिएक्शन है, अब इस पर लोगों का क्या रिएक्शन है, क्या मानसिकता है, इस पर शाहरुख़ खान ने भी अब रिप्लाई कर दिया है। जी हाँ, आपको बताते हैं जहाँ पर कई तरीके से इस फ़िल्म को लेकर बहुत ज्यादा जो कि ट्रेंड चल रहा है बेशरम रंग गाने को लेकर। इसके बाद आपको बताते हैं कि शाहरुख़ खान का रिएक्शन क्या है, उन्होंने क्या बड़ी बात को बोल दिया है। लेकिन उससे पहले कुछ पॉइंट्स हम आपको बताते हैं जिसमें यह बताया जा रहा है कि फ़िल्म पठान का जो गाना है बेशरम रंग, ये रिलीज हुआ था 12 दिसंबर को और फ़िल्म को और इस फ़िल्म के गाने को काफी ज्यादा इसको व्यूज अच्छे मिले, लेकिन इसी के साथ जो विवाद है वो शुरू हो गया था। पहले तो लोगों ने इस गाने में दीपिका पादुकोण के डांस स्टेप्स का मजाक उड़ाया और, और उसके बाद उनके आउटफिट्स का मजाक उड़ाया और इसी बीच गाने पर चोरी के इल्जाम भी लगे। जी हाँ, चोरी के इल्जाम लगे और कहा गया कि ये साल 2016 में जैन के मरीबा गाने की धुन को चुराकर बनाया गया है। और इसके बाद शुरू हुआ मेन विवाद जो कि था दीपिका पादुकोण की बिकनी पर जो विवाद है वो शुरू हुआ और ये कहा गया कि जो कलर था बिकनी का वो भगवा रंग की बिकनी उन्होंने पहनी है। अब इसके बाद शाहरुख़ खान का इन सब पर क्या रिएक्शन है आपको बताते हैं। शाहरुख़ खान का ये कहना है कि उन्होंने अपना रिएक्शन दिया, उन्होंने एक इवेंट में वो गए, उन्होंने कहा कि कुछ लोग सोशल मीडिया पर नेगेटिविटी फैला रहे हैं और सिनेमा समाज को बदलने का एक साधन है। उन्होंने आगे कहा कि सोशल मीडिया आमतौर पर किसी एक निश्चित संकीर्ण मानसिकता जो होती है उससे प्रेरित होता है, तो जो लोगों के स्वभाव के स्तर को कम कर देता है। मैंने कहीं पढ़ा था कि नेगेटिविटी से सोशल मीडिया का उपयोग बढ़ता है और इस तरह के प्रयोग एक धारणा को मजबूत करते हैं और आगे चलकर वो विध्वंसकारी हो जाते हैं। और ये कहा शाहरुख़ खान ने। और शाहरुख़ खान ने ये भी कहा कि दुनिया नॉर्मल हो गई है, हम सब खुश हैं और मैं सबसे ज्यादा खुश हूं और ये बात बताने में मुझे बिल्कुल भी आपत्ति नहीं है कि दुनिया कुछ भी कर ले, मैं, आप और लोग जितने भी पॉजिटिव लोग हैं सबके सब जिंदा हैं। और ये शाहरुख़ खान का जो रिएक्शन है ये आया है। ये हम सब सोच रहे थे कि शाहरुख़ खान कब रिएक्ट करेंगे, कब रिएक्ट करेंगे। यहां तक तो फिल्म को बॉयकॉट करने का जो ट्रेंड है सोशल मीडिया पर चलने लगा है। वेल, आप सब क्या कहना चाहते हैं? ये फिल्म जो है जैन में रिलीज हो रही है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी अपडेट्स के लिए।